नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, अगर आप भी भारतीय सेना मतलब इंडियन आर्मी में भर्ती होना चाहते हो तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए बहुत ही बड़ी भर्ती है 2019 की। टोटल चौबीस जिलों की दोस्तों ये रैली भर्ती होने वाली योग्यता दोस्तों आठवीं, दसवीं और बारहवीं पास है और आप इसके जो आवेदन है वो ऑनलाइन कर सकते हैं। दोस्तों रैली कब से होगी सारी जानकारी दोस्तों आज हम इस वीडियो में देने वाला हूँ। साथ में बताऊँगा कि कौन कौन सी पोस्ट है और उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, रैली में कितने किलोमीटर की दौड़ होगी, पहले रिटर्न होगा या पहले रनिंग होगी, रनिंग होगी तो कितनी होगी, तो ये सारी बातें दोस्तों आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक दोस्तों ज़रूर बने रहिएगा, साथ में वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी दबा दे, ताकि दोस्तों आपको आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्योंकि दोस्तों हम आर्मी, एयरफोर्स और नेवी से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट करवाते रहते हैं, फिजिकल, मेडिकल, रिटर्न से संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट करवाते रहते हैं। तो दोस्तों आप वीडियो के अंत तक जरूर बने रहो, साथ में सारी जानकारी आपको समझ में आ जाए, आप रैली की पूरी प्रक्रिया वो आप समझ जाए दोस्तों, और उसी अनुसार आप आवेदन करें और उसी हिसाब से आप रैली की तैयारी करें, ताकि दोस्तों आपको भी इंडियन आर्मी में भर्ती होने का मौका है। दोस्तों बहुत बड़ा मौका है, 2019 की सबसे बड़ी रैली भर्ती हम मान सकते हैं, क्योंकि 24 जिलों की एक साथ रैली भर्ती आई है। ये 2019 की सबसे बड़ी भर्ती है। तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है। इस वीडियो में पूरी बातें करने वाले दोस्तों मैं सारी जो है नोटिफिकेशन वो आपको विथ प्रूफ दिखाने वाला, आप खुद देख लेना कौन कौन सी पोस्ट है और कितनी कितनी वैकेंसीज है, मतलब सारी बातें दोस्तों इस वीडियो में करने वाले। वीडियो के अंत तक आप जरूर बने रहिएगा दोस्तों। और ये महत्वपूर्ण जानकारी है दोस्तों, ये अपने दोस्तों के पास में भी ज़रूर ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और आर्मी से संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन या कोई भी सूचना जानने के लिए दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि सारी इन्फॉर्मेशन आपको अपडेट होती रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप खुद देख सकते हैं आपकी रैली है वो 1 अप्रैल 2019 से स्टार्ट होगी और 15 अप्रैल तक आपकी रैली चलने वाली है दोस्तों। तो मैं बता दूं, सबसे पहले देख लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सी पोस्ट है। तो यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तों, कैंडिडेट जो candidate will be the screen of the following category and the qualification recruitment mentioned. तो सबसे पहले वैकेंसी है दोस्तों इसमें सोल्जर क्लर्क की। तो सोल्जर क्लर्क में अगर दोस्तों आप भर्ती होना चाहते हो तो आपकी एज है दोस्तों वो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल होनी चाहिए। साथ में बता दूं आपका जन्म है दोस्तों वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से एक अप्रैल 2020 के है। तो दोस्तों आप जो सोल्जर जीडी है उसमें भर्ती हो सकते हो और आपकी हाइट है 169 चाहिए, वेट 50 केजी और आपका चेस्ट है वो नॉर्मल स्वतंत्र और 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ, मतलब 5 सेंटीमीटर आपको फुलाना पड़ेगा। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देख सकते हो, अगर दोस्तों सोल्जर जीडी में भर्ती होना है तो आपको टेंथ मतलब मैट्रिक पास में फोर्टी फाइव परसेंट एग्रीगेट होने चाहिए, पैंतालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए। साथ में बता दूं दोस्तों प्रत्येक सब्जेक्ट में पर सब्जेक्ट आपके 33% मार्क्स भी होने जरूरी है। तो दोस्तों ये है जो सोल्जर जीडी है उसके लिए क्वालिफिकेशन। अब हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर टेक्निकल। अगर आप टेक्निकल से भर्ती होना चाहते हैं तो आपकी एज दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस के लगभग होनी चाहिए। साथ में मैं बता दूँ आपका जो जन्म है वो एक अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे से लेकर एक अप्रैल 2002 के बीच में होने, होना चाहिए। और साथ में हाइट है वो सेम है, वन सिक्सटी नाइन होनी चाहिए, वेट पचास के जी और जो चेस्ट है वो सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर का आपको एक्सपेंशन होना चाहिए। आप यहाँ देख सकते हो एजुकेशन क्वालिफिकेशन इसकी देख सकते हो, ten plus two intermediate pass in science with the physics chemistry math English with in fifty percent mark aggregate and forty percent mark in each subject. अगर आप सोल्जर टेक्निकल से भर्ती होना चाहते हो दोस्तों तो आपके टेंथ में ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और पर सब्जेक्ट में आपके चालीस परसेंट नंबर भी होने चाहिए। मतलब हर सब्जेक्ट में आपके चालीस चालीस नंबर होने चाहिए, चालीस से कम नहीं होने चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें आई है एक नई vacancy soldier technical aviation ammunition examiner की वैकेंसी है और इसमें भी टेन प्लस टू ही चाहिए। नो जो सोल्जर टेक्निकल है, नर्सिंग असिस्टेंट की भी वैकेंसी है, M C command army medical corps. तो आप इसमें अगर जाना चाहते हो, नर्सिंग असिस्टेंट में भर्ती होना चाहते हो तो दोस्तों आपकी एज है वो साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में होनी चाहिए और साथ में जो हाइट है वो वन सिक्सटी नाइन, पचास के जी वेट, सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर आपका चेस्ट फुलाव के साथ में होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों नर्सिंग असिस्टेंट की तो आपके टेन प्लस टू में पास होने चाहिए, जो साइंस विथ फिजिक्स केमिस्ट्री या biology English with minimum fifty percent marks in aggregate and forty percent mark in each subject. वो ये टेक्निकल वाला सिस्टम है दोस्तों, इसमें इसमें आपको पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और ट्वेल्थ में साइंस मैथ में जो आपके बायो होनी चाहिए, अगर आपके बायो है तो आप नर्सिंग असिस्टेंट के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों, और भारतीय सेना में जो आर्मी मेडिकल कोर है उसमें शामिल हो सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं सोल्जर क्लर्क की। अगर दोस्तों क्लर्क में भर्ती होना चाहते हो आप, इसमें क्लर्क की भी वैकेंसी है, तो क्लर्क में अगर आप भर्ती होना चाहते हो तो एज साढ़े सत्रह से तेईस के बीच होनी चाहिए और आपकी जो हाइट है वो 162 होनी चाहिए और आप वेट 50 और सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर आपका चेस्ट फुलाव के साथ। अब एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसमें अब की बार चेंज कर दिया गया क्लर्क में आपको टेन प्लस टू में जो टेन प्लस टू में आर्ट्स कॉमर्स या साइंस सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए ट्वेल्थ में, minimum fifty percent marks in each subject और पचास नंबर कम से कम हर सब्जेक्ट में होने ही चाहिए। साथ में बात करते हैं दोस्तों इसमें क्या है, टेंथ में भी आपके पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर टेंथ में भी पचास परसेंट मार्क्स नहीं है तो आप क्लर्क के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। तो दोस्तों यह है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। अब दोस्तों हम बात करते हैं सोल्जर ट्रेड्समैन। तो सोल्जर ट्रेड्समैन में क्या है दोस्तों, साढ़े सत्रह से तेईस साल के लगभग एज होनी चाहिए, वन सिक्सटी नाइन हाइट होनी चाहिए, पचास के जी वेट प्लस सतहत्तर प्लस पाँच सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो दोस्तों सोल्जर ट्रेड्समैन में क्या होता है, एक टेंथ पास भर्ती आती है और एक होती है एट्थ पास। तो आप ये एट्थ पास है, एट्थ पास में आपके जो आठवीं पास होना चाहिए, साथ में तैंतीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके।
ऑल ओवर तैंतीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अब सोल्जर ट्रेडमैन की बात करें तो ट्रेडमैन में दोस्तों आर टी पास होने, सिंपल आर टी पास होने चाहिए। फोर साइड house keeper, mess keeper, C S L C counter Singh by the district education officer, मतलब आपकी एट्थ पास मार्कशीट है तो आप देख सकते हो ट्रेडमैन की भर्ती। तो दोस्तों आप ये थी इसकी जो नए कौन कौन सी इसमें पोस्टें आने वाली सारी पोस्टें मैंने बता दी। अब बात करते हैं दोस्तों, तो दोस्तों अब हम बात करते हैं आपकी रैली भर्ती ये कहाँ आयोजित की जाएगी। आप खुद देख सकते हैं army recruitment rally for men's, केवल मेंस के लिए रिक्रूटमेंट रैली आयोजित की जा रही है दोस्तों। Eight new football stadium Kamar Dudhani Dumka, यहाँ पर ये रैली होने वाली है। एक अप्रैल से रैली स्टार्ट होगी और पंद्रह अप्रैल तक आपकी रैली चलने वाली है, मतलब लगभग पंद्रह दिन आपकी रैली चलेंगी। अब बात करते हैं कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट, आप खुद देख सकते हो दोस्तों। Army recruitment rally will be the held of eligible candidate belonging from the 24 district of Jharkhand state from, मतलब आर्मी रिक्रूटमेंट रैली है दोस्तों ये चौबीस जिलों के लिए आयोजित की जाने वाली भर्ती है और झारखंड स्टेट के लिए है। एक अप्रैल 2019 में ये झारखंड स्टेट में भर्ती होने वाली है। एक अप्रैल से 2019 से 15 अप्रैल 2019 तक होगी और जो ग्राउंड होगा वो है न्यू फुटबॉल स्टेडियम कमर डुडानी है और ढुमका, ये झारखंड में पड़ता है। Online registration mandatory, online registration आप कर सकते हो Indian army, join Indian army की साइट में जाकर। इसकी लास्ट ओपन की जो है वो इकतीस जनवरी से स्टार्ट हो चुका है और मैं ये आपका होगा दोस्तों सोलह मार्च तक आपका जो फॉर्म है वो आप अप्लाई कर सकते हैं। Admit card for the rally will be sent through registered email ID, आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उस पर जारी कर दिया जाएगा। मतलब सत्रह मार्च से इकतीस मार्च के लगभग आपके एडमिट कार्ड इश्यू कर दिए जाएंगे दोस्तों। और साथ में ये भी बता रखा है कि given date and times mention in the admit card, और एडमिट कार्ड पर आपकी जो रैली की डेट है वो भी उसमें दे रखी होगी, उसी दिन आपको रैली में आना होगा। तो दोस्तों ये थी मेरे द्वारा दी गई छोटी सी जानकारी। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले, क्योंकि दोस्तों हम इंडियन आर्मी की कोई भी रैली भर्ती आती है, चाहे टीए आर्मी हो चाहे इंडियन आर्मी की रैली भर्ती, हम सबसे पहले अपने चैनल पर अपडेट करवाते हैं। तो दोस्तों वीडियो लाइक एंड चैनल जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि जैसे ही कोई नई रैली आएगी, नया वीडियो लेकर आऊँगा, आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।